Hello everyone, welcome back to PanaceaTutor. तो आज हम बात करने वाले हैं उस चीज़ की जिसके लिए हम हमेशा तुक्के मारते हैं। हमेशा पेपर में हमें होता है कि अरे ये चीज़ रहने दो, आ जाएगा समझ, वहाँ पे तो कर लेंगे, नहीं तो फिर तुक्का तो है ही है, ठीक है। गट फीलिंग तो हम सब में ही बड़ी ज़्यादा है, बट हमने ये नहीं करना। हम आपको यहाँ पे तुक्के मारने नहीं सिखाने वाले, तुक्के मारने इस तरीके से सिखाएंगे कि आपका टाइम कैसे सेव कराना है वो आपको चीज़ बता देंगे। पर उससे पहले हम आपको एक चीज़ बताने वाले हैं कि हम जब आपको तैयारी करवाएंगे तो हम हमेशा रूट से करवाते हैं, बेसिक से करवाते हैं, ताकि जब आप अपने Competitive Exams में वहाँ पे बैठे होगे, प्रेशर में जितनी चीज़ें आपके आगे आ रही होंगी आप उसको आराम से कॉम्प्रीहेंड कर लोगे, आप उसको आराम से सॉल्व कर लोगे। कुछ ऐसे important idioms I will be telling to you जो हम छोटी छोटी video's लेके फटाफट से आपके पास आने वाले हैं, क्योंकि लॉन्ग idioms की देखने की वीडियो की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो सबसे पहला इडियम है हमारा वो है अ डैम्प स्क्विब। देखो डैम्प का मतलब होता है समथिंग विच इज मॉइस्ट, ठीक है, वेट, ओके। स्क्विब का मतलब होता है something which is related to fire place, ठीक है, या फायर वर्क। तो देखो अगर अब आग है, आग के ऊपर अगर कोई पानी गिरा दे तो क्या आग चलेगी? ऑब्वियसली बढ़ने तो वाली नहीं है, ठीक है, तो वो काम खराब ही होगा ना। यही इसका मतलब निकल के आ रहा है। डैम्प स्क्विब का मतलब होता है कंप्लीट फेलियर, मतलब चीज खराब ही होगी, खत्म ही होगी, ठीक है। तो जब भी आपको ये वाला इडियम आ जाए, you will be marking this option, okay. Next जो इडियम आता है वो है हेड ओवर हील्स। अब देखो जो यहाँ पे ये कर रहा है, the person is very excited, वो रोल हो ही जा रहा है, उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं है, तो उसका मतलब ही यही निकल के आ रहा है very excited. When you are head over heels it means the same only that you are very much excited, okay. Next आपका इडियम जो आता है which says that at the drop of a hat. अब at the drop of the hat का मतलब क्या होता है? देखो जब हमारे इंटरेस्ट की कभी भी कोई बात आ जाए, ठीक है, तो जैसे for example if you, uh, if someone is feeling very lazy and sitting like that only, okay, तो उसके इंटरेस्ट की अगर कोई बात कर दे, या फिर हम लोग पंजाबी बहुत है और हमारा फेवरेट खाना आ जाए, अगर उसकी अरोमा ही हमें आ जाए तो हम लोग क्या करते हैं, फटाफट से अपनी सीट से उठ के चले जाते हैं। ये क्या होता है, at the drop of a hat. तो इसका मतलब क्या निकल के आ रहा है वो यही है, willing to do something immediately. Mostly जो आपके इंटरेस्ट की हो तब आपका यही वाला बिहेवियर रहता है कि आप इमीडिएटली उसको उठ के करने के लिए रेडी हो जाते हो, ठीक है। नेक्स्ट आपका इडियम आता है टू बेल द कैट। अब बेल द कैट, अरे ये तो सबसे कॉमन चीज है। जब आप जॉब एरिया में भी जाओगे तो एम्प्लॉयज आपस में क्या बात है, अरे सर से कौन बात करने जाएगा, सर से कौन बात करेगा, बॉस से कौन ये कहने वाला है। तो मतलब कोई पर्टिकुलर फ्रेमवर्क चल रहा है, उसको हिलाना भी नहीं है पर अपना काम भी करवाना है, अपनी रेपुटेशन भी नहीं खराब करनी बॉस के साथ, पर अपना काम भी बताना है। तो वहां पे क्या होता है, ये वाला इडियम आपका यूज हो जाता है विच सेज टेकिंग रिस्क। थोड़ा सा रिस्क लेना पड़ता है, पर यही तो हम कहते हैं रिस्क लोगे तभी आप जीत पाओगे, तो डर के आगे जीत है, ये वही चीज है, ठीक है।
नेक्स्ट आपका आता है a man of a straw. Straw क्या होता है? अ पाइप, ओके। तो आप खुद ही सोचिए, एक स्ट्रॉ है तो वो कितनी पतली होती है, which you can see like this. This is a person who is actually weight lifting, but जो पर्सन है and the weights which he is actually going for is actually not equalizing his strength. तो वही इसका मतलब आ रहा है, which says either a weak person और not having courage for the task taker. मतलब काम तो ले लिया पर उसके लिए हिम्मत ही नहीं है करने की, तब आप ये वाला इडियम लगाओगे, a man of a straw. Next आपका इडियम आता है एट सिक्सेस एंड सेवन्स। अरे हर जगह पे ही अपनी बातें, कोई कुछ बोल रहा है कोई कुछ बोल रहा है, तो आपका बिहेवियर कैसा हो जाएगा, इधर जाओ उधर जाओ, इधर जाओ उधर जाओ। तो यहाँ पे जो हम बात बोलते हैं आपको हिंदी में भी सुनने को मिलता है, जितने लोग उतनी बातें, जितने मुंह उतनी बातें, वही चीज है। मतलब जितने लोग होंगे people will be having the different opinions, ठीक है। एट सिक्सेस एंड सेवन पता ही नहीं लग रहा किसने क्या बोलना है, कहाँ जाना है। When you know, when you are not having that clarity, you use such idiom, okay. Next जो इडियम आता है which says feather one's own nest. अब चिड़िया है वो अपना घर बनाती है, जोड़ती है ताकि वो, अ, जो उसके जो एग्स है वो प्रॉपरली नरिश हो जाए, ठीक है। पर अगर ये हम ह्यूमन बीइंग के लिए यूज करते हैं, इसका मतलब क्या है, अपना घर तो है पर उसको और वे से सजाई जा रहे हैं। तो हमारे यहाँ पे बड़ी आदत है, we people are very judgemental. तो ये जजमेंट जब हम नहीं करने लग जाते हैं लोगों के लिए, तो ये हम यही सोचने लगते हैं अरे यार अभी तो ये इतना से घर में रह रहा था, अब ये इतनी और चीज़ें कहाँ से एक्स्ट्रा आ रही हैं। When you become suspicious about that person and that person is actually enjoying all the things, he or she is relishing the same, तो मतलब दाल में कुछ काला है। और वो दाल में कुछ काला क्या है? Making money in unfair way. Next is another very important idiom which comes in your competitive exam, that is golden handshake. Golden handshake का मतलब ये नहीं होता कि सोने के हाथ से हाथ मिला रहे हो, इसका मतलब ये होता है when you receive a sum of money at your retirement. मतलब एक बंदे ने कंपनी में या किसी फैक्ट्री में बहुत देर तक काम किया है एंड एट द एंड जब उसको रिटायरमेंट होती है, that person is blessed with a very good amount of money. तो उस अमाउंट ऑफ मनी को एक तरह से हम गोल्डन हैंडशेक करते हैं। जो लास्ट गुड बाय होता है, जो लास्ट, uh, फेयरवेल हम उनको देते हैं, that is the golden handshake. Okay, next idiom जो आ रहा है which says to die in harness. To die in harness का मतलब होता है to die while on duty. अब इसको आप मेटाफोरिकली समझने की कोशिश कीजिए कि when you are having a bullet proof jacket, obviously first of all you are on duty, ठीक है, you are doing some work, then you are harnessed. Harness का मतलब ये नहीं कि आप तारों से लटक गए हो। A bullet proof jacket is also a kind of a harness because you are protecting yourself. Harness का मतलब ही होता है a protection is given to you, ठीक है, बट उसके बीच में ही मर जाना, ठीक है, उसका मतलब क्या हो रहा है कि आप किसी पर्टिकुलर ड्यूटी पे थे एंड ड्यूटी करते करते ही यू गॉट डाइड, ठीक है, तो ये इसका मतलब आता है और ये बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट इडियम है, इसको भी ध्यान में रखना।
नेक्स्ट आपका आता है स्पिल द बीन्स। ये बहुत ही कॉमन है, क्लियर हो रहा है इमेज से ही। देखो बीन्स थे, खोल दिया, बाहर आ गया। मतलब क्या है कि जो अंदर बैठी हुई चीजें थी, अगर हम उसका ढक्कन खोल देते हैं तो सारी चीजें क्या हो जाती हैं, बाहर आ जाती हैं। When you disclose a secret, उसका मतलब यही होता है that it is spilling the beans. Okay, next आपका आता है idiom which says beat around the bush. Very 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 important one, जिसका मतलब निकल के आता है when you are uncomfortable, either when you are uncomfortable या फिर when you avoid discussing the real matter. क्या कह रहे हैं, देखो बुश को आप मारी जा रहे हो, मारी जा रहे हो, someone is talking to you and you are just beating the bush without any reason, उसके अंदर से कुछ निकलने तो वाला नहीं है, it means you are avoiding that person. तो इसका मतलब यही निकल के आता है व्हेन यू आर अनकंफर्टेबल, तो आप यही चीज करते हो। नेक्स्ट idiom निकल के आता है hard and fast, which means very strict, जैसे ये बोल रहे हैं। तो सीधी सी बात है, आप कंपनी में जाओगे, वहां पे रूल्स कुछ दिए होंगे and those rule will be very strict. तो वहां पे जाते सारे आपको बता दिया जाएगा that this company is having a hard and fast rule that this, like for example smoking is not allowed over here. तो ये क्या है, एक तरह से आपको हार्ड एंड फास्ट रूल बताया जा रहा है। नॉट लॉट मेनी थिंग्स, हर जगह पे भी आपको घर में भी चीजें बताई जानी है, there are certain rules and regulations which you have to follow. Next जो आ जाता है smell a rat. Smell a rat, now you can actually see the expression that person is carrying. Actually में when you suspect something foul, ठीक है, मतलब दाल में कुछ काला है, एक तो वो चीज होगी, यहाँ पे दाल में तो कुछ काला है but something very awkward, something you are not appealing to the same, वहां पे ये चीज आएगी that you are smelling a rat. And most of the times जब आप बाहर पे भी कहीं जाते हो, आप अपने घर में भी देख सकते हो, रिलेटिव्स में भी देख सकते हो, अपनी कंपनीज में भी देख सकते हो, जहाँ पे भी आपको कोई कुछ कोई भी चीज़ ऐसी फिशी लगे, ठीक है, कि जहाँ पे आपको कुछ गड़बड़ लगे और आप सस्पेक्ट कर भी रहे हो, आपकी गट फीलिंग कह रही है कि नहीं एक्चुअली में ये बहुत बड़ी गड़बड़ होने वाली है, then is the time you are smelling a rat. Okay, next idiom आता है which says that all at sea. All at sea का मतलब क्या आता है, स्टेट ऑफ कंफ्यूजन। जैसे कि ये है, खुद इमेजिन करो बस एक चीज, आप कहीं जा रहे हो, आप समुद्र में चले गए हो, ठीक है, समुद्र के बीचों बीच हो, कोई किनारा ही नहीं मिल रहा है, आपके पास कोई कश्ती नहीं है, आपका स्टेट ऑफ माइंड क्या होगा, आप तो कंफ्यूज होगे ना, मैं इधर जाऊं मैं उधर जाऊं, आई एम गेटिंग लॉस्ट। अगर मैं प्रैक्टिकल होकर बात करूं कि अगर आप जॉब एरिया में जा रहे हो, ठीक है, तो lot many documents are piled up in front of you the very first day only, you will be in the state of confusion, you will be at the sea कि यार ये मैं क्या करूं, मुझे समझ ही नहीं आ रहा, अभी तो मैंने जाना है, मेरी एक्सपर्टीज कहाँ पे होने वाली है वो मुझे नहीं पता है। तो फिर आपको कॉम्प्रीहेंड करने में ऑब्वियसली टाइम लगेगा, तो कश्ती ढूंढने में आपको टाइम लगेगा ही लगेगा, पर उससे पहले जो आपकी स्टेट होगी वो होगी ऑल एट सी, ठीक है। तो ये थे आज के हमारे सारे idioms, और अगर आपको और idioms जानने हैं जो कि हम और videos लेके आने भी वाले हैं, छोटे छोटे idioms जो डेफिनेटली आपके competitive exams में आ रहे हैं, तो ऐसे ही और idioms जानने के लिए प्लीज़ लाइक कीजिए हमारा PanaceaTutor, and if you are new to our channel you can subscribe, you can press the bell icon. Also, also if you have any queries you can comment on the comment section. Thank you so much, bye bye.